ralo friends welcome back to my YouTube channel Friends आज इस वुडियो में हम बताने जा रहे हैं, कि आप अपने PM किसान में mobile number को change कैसे कर सकते हैं तो देख सकते हैं refrend PM किसान के website पे update mobile number का option दे दिया गया है तो आप घर बैठे हैं, अपने mobile number को बिलकूल आसानी से change कर सकते हैं जो भी ब्राउजर है उसमें आपको सिंपल आपको PM किसान टाइप कर लेना है PM किसान टाइप करने के बाद फर्स्ट वाले लिंक के उपर ही आप क्लिक कर लेंगे http.com.gov.in के उपर और जैसे ही आप इसके उपर क्लिक कीजिएगा देख सकते हैं PM किसान का official website open हो गया है आपको स्क्रोल करके नीचे आना है जैसे ही आप नीचे आएंगे map के नीचे जैसे ही आएंगे यहाँ पर देख सकते हैं option यहाँ पर देखने को आपको मिल जाएगा update mobile number का simple आपको इसके उपर क्लिक कर लेना है जैसे ही आप इसके उपर क्लिक कीजिएगा update mobile number देख सकते हैं आ गया है option अब यहाँ पर दो तरीके से आप सर्च कर सकते हैं पहला registration number देकर और दूसरा अधार number तो बहुत सारे लोगों को registration number पता नहीं होगा तो हम बिल्कुल easy method यानि अधार number के दोरा बता रहे हैं तो चलिए अधार number के उपर choose कर लिए यहाँ पे नीचे आएंगे और यहाँ पे देख सकते हैं आपको यहाँ पे अधार इंटर अधार number देख सकते हैं और नीचे में capture को फिल कर लेजिए capture read नहीं हो रहा होगा तो यहाँ से आप refresh कर लिजेगा यहाँ पे दूसरा capture आ जाएगा यहाँ पे हम अधार number and capture फिल करके search करते हैं जैसे ही search के उपर click किजेगा यहाँ पे gate अधार OTP का option देखने को मिलेगा नीचे में देख सकते हैं gate अधार OTP का option देखने को मिल रहा लेकिन चलिए direct हम gate अधार OTP के उपर click कर देते हैं जैसे ही आप gate अधार OTP के उपर click किजेगा आपके mobile number पे OTP send कर दिया जाएगा चलिए हाँ OK के उपर click करते हैं मेरा OTP आ गया है चलिए OTP को fill करते हैं तो OTP आपके अधार रजिस्टर mobile number पे जाता है फ्रेंड अधार रजिस्टर mobile number जो भी आपके अधार card से mobile number लिंक है उसी पर OTP जाएगा तो चलिए अधार OTP यहां पे हम इंटर कर लेते हैं 850939 अब सिंपल यहां पर हमने OTP को इंटर कर लिया अब verify OTP के उपर जैसे ही क्लिक करेंगे यहां पर OTP verify हो गया है अब यहां पर देख सकते हैं चलिए थोड़ा स्क्रोल कर लेते हैं उपर की वह नीचे में फार्मर डिटेल आपका आजाएगा देख सकते हैं रजिस्टेशन नबर यहां पर देखने को मिलेगा पौर्मर नेम देखने को मिलेगा और यहां पर अधार नंबर देख सकते ऊंड़ सकते हैं सब्सक्राण के उपर क्लिक करेंगे तो new OTP PM किसान के तरफ से भेजा जा चुका है देख सकते हैं मेरा OTP आ गया है और मेरा OTP है 6482 OTP इंटर करने के बाद जैसे ही verify OTP के उपर क्लिक किजिएगा यहां पे click here to update mobile number का option देखने को मिलेगा simple आपको इसी के उपर क्लिक कर देना है देख सकते हैं यहां पे simple okay के उपर क्लिक कर देंगे यहां पे आपका mobile number successfully update हो गया है तो इस प्रकार आप बिल्कुल आसानी से अपने mobile number को update कर सकते हैं कैसा लगाए वीडियो comment box में जरूर बताएगा thanks for watching मिलते हैं next वीडियो में